हलो एन वेलकम टू चानक की आई सक्याडमी जैपूर्स यूट्यूब प्लाटफर्म दोस्तों आज हम अपना मैपिफाइ सीरीज का दूसरा लेक्चर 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 पहले लेक्चर में हमने देखा था अंडमान अंडिकोबार आइलेंड उसके मुझेंगे कैसे उसको एक अच्छे आंसर में इस्तमाल कर सकते हैं और आज का ये लेक्चर आपकी दो जगह पर हेल्प करेगा सबसे पहला प्री में अगर कोई ऐसा क्वेशन आता है जहां पर कीवर्ड आपको यूज करना होता है आपको जगह पहचाननी होती है कि ये कहा लाilight करता है तो उसमें आप ये लेक्चर से हलव ले सकते हैं और दूसरा अगर में कोई क्वेशन आता है इंडिया और मॉ Grad के रिलेशन सकते हैं तो हम शुरू करते है अपना आज का लेक्चर अभी जो यहाँ पे प्रेसिडिन्ट एलेक्ट हो करके आए इं मुहम्ब मॉई लिजु ने कहा है इंडिया को अपने ट्रूप को वापेस बुला लेना चाहिए ऐसे ही अगर मॉल्डीव की आप हिस्ट्री देखेंगे 1966 के आज पास यह जो कंट्री है यह इंडिपेंडेंट हुआ इंडिया वन ओफ फर्स्ट कंट्री था यह वन ओफ फर्स्ट नेशन था जिसने इसको इंडिपेंडेंट कंट्री के तौर पर रिकागनाईज किया फिर उसके बाद जब इसमें डेमोक्रेसी एस्टाबलेश हुई कि 2005 के आज-पास उसके बाद से जो जो प्रेसीडेंट के टेनए और रहे हैं वहाँ पे जो पावर सेंटर से हैं वो दोनो पावर के बीच में ऑसिलेट होते रहे हैं कभी जो President आते हैं, प्रो-Indian होते हैं, कभी President जो आते हैं, प्रो-Chinese होते हैं, अगर आप देखेंगे, तो यहाँ पर मुहमद नशीद आये थे, 2008-2012 के दौरान उनका tenure था, उनको प्रो-Indian President के तौर पे देखा जाता है, यानि उनके दौरान इंडिया की भागीदारी इंडि लिए कई साई rallies निकाली, उसके अलावा अभी भी एक India Out Campaign शुरू हुई थी, जिसको यह पूरी तरीके से बैक कर रहे हैं, उनका पुरजोर यह समर्थन कर रहे हैं, उसके बाद फिर से प्रो-Indian President आये एक, और अभी जो आये हैं, वो प्रो-Chinese President है, इसी वजह से इंडिया पर कही ना कही Maldives को लेकर चिंताएं बढ़ती हैं, अब यह चीज़ समझना बहुत important है कि India और Maldives के बीच में कैसे relation है, क्या significance है Maldives का India के लिए, तो यह कुछ points हैं जो आप अपने answer में भी लिख सकते हैं, सबसे पहले, trade की terms में हम लोग बात करते हैं, अगर trade की terms में बात करता है, या constitute करता है, तो कितना important है economically आप जानते हैं, strategy के लिए अगर मैं बात करूँ, तो Maldives कई सारे important organizations का हिस्सा है, सार्क की बात कर लीजे, सासे की बात कर लीजे, सब में Maldives का important contribution रहा है, important उसका हिस्सा है वो, उसके अलावा, जो Maldives है, वो Indian Ocean के एक strategic point पे located है, यानि क कोई भी यहां से trade होगे, या फिर कोई भी vessel पास होगा, तो Maldives के वो area of influence में आईगा ही, उसके अलावा, इंडिया का कई सारा, कई amount में, डाइस्पोरा यहां पे निवास करता है, उसके अलावा, इंडिया ने लगातार यहां पे assistance देती रही है, जैसे कि, सबसे पहले हम ब करने के लिए, उसको suppress करने के लिए, इंडिया अपनी forces भेजता है, तो पहला इंडिया का assistance, उसके अलावा, tsunami आता है, वर्ष 2004 में, तब भी इंडिया ने assistance भेजी थी Maldives के पास, 2014 की बात करे, तो जो Maldives का capital हमाले, वहां पे water crisis हुआ था, drinking water की shortage हुई थी, तब भी इंडिय इंडिया सबसे आगे बढ़के आया था, और Maldives की help की थी, यहने इंडिया की history में, एक forrunner रहा है, जिसकी अगर आप बात करें, जो Maldives को help करता रहा है, infrastructure के terms में बात करें, कई सारे ऐसे projects हैं, जो इंडिया वहां पे चला रहा है, या फिर उसको assist कर रहा है, सबसे पहला, greater mali connectivity project, वहां का एक बहुत बड़ा project है, in fact बहुत बड़े amount में इसमें investment इंडिया ने किया है, उसके अलावा आप बात करें, तो एक हनी मादू international airport, ये भी Maldives में है, important airport है, और इंडिया की इसमें अच्छी assistance है, उसके अलावा, अदू city में इंडिया एक college बना रहा है, एक college से संबंदित है, ये Maldives से related है, इसका भी project इंडिया चलाता है, उसके अलावा, Maldives क्यों important है, एक exclusive economic zone का concept होता है, जो आपके territorial boundaries हैं, उससे करीब 200 nautical miles तक, seaward आपका territory extend करती है, जिसको EEZ कहा जाता है, economic exclusive zone, इंडिया के जो EEZ है, उसमें कही ना कही Maldives exist करता है, इसलिए भी important हो जाता है, EEZ के तहत हम लोग बहुत सारी चीज़े explore कर सकते हैं, बहुत सारे minerals को explore कर सकते हैं, तो वहाँ पे Maldives important साबित हो सकता है, ये कुछ ऐसे terms हैं, ये कुछ ऐसे points हैं, जो आप अपने exam में use कर सकते हैं, उसके अलावा, इंडिया ने assist किया है, vaccines के case में भी, जब प कई सारी जगह पर इंडिया अपनी assistance दिखाता है, तो इसलिए इंडिया और Maldives के बीच में एक अच्छे relation establish होते हैं, लेकिन कई बार ये relation डगमगा जाते हैं, वहाँ की leadership change के साथ में, तो ये important था, फिर हम देखते हैं, mapping की दृष्टी से ही कैसे important हो जाता है, जब आप Maldives है, तो उसमें कुछ-कुछ हिससे इस प्रकार से छोटे-छोटे islands हैं, आप समझेए, उपर का जो अटोल है, यहाँ पर कहीं हनी मादू international airport पड़ता है, जो हमने बात की थी, इंडिया ने इसमें assist किया है, उसके अलावा, एक important चीज यहाँ पर होती है, माले के आसपास, जह काता है, यहाँ पर सीना माले ब्रिज, सीना माले ब्रिज बेसिकली जो है, चाइना के साथ मॉल्डिव का एक assisting project है, यहाँ पर इसको friendship bridge भी कहा जाता है, चाइना और मॉल्डिव ने मिलके, माले और एक और दूसरा island उनके बीच में connectivity स्थापित की है, अब यह चीज दिखात से जो oscillating power centers है, कभी जब president pro Chinese आते हैं, तो यहाँ पर Chinese infrastructure development में help करते हैं, और कभी जब वो pro Indian आते हैं, तो Indian या फिर India के infrastructure development में assistance आपको दिखाई देती है, फिर यह नीचे एक अड्डू city आता है, वो important हो जाता है, वहाँ पर एक college की हमने स्थापना की है, लकाडिव सी भी इस इसके water से equator pass होता है, अगर question पूछा जाता है, तो आप इस चीज को ध्यान रखे, equatorial channel इसको कहते हैं हम लोग, फिर उसके बाद हम आगे बढ़ते हैं, तो पिछले lecture में हमने पढ़ा था, लक्षतीब group of islands के बारे में, हमने उनको दो हिस्सों में विभाजित किया, उपर के group of islands थे और नीचे एक mini-coi था, अब mini-coi को separate करने वाला Maldives से एक channel था, जो हमने पढ़ा था, कैसे याद किया था, 8 degree channel को हमने दो round या फिर दो circle से याद किया था, 8 में ऊपर एक circle है, नीचे एक circle है, तो जिस दो entity को वो particular channel divide करता है, उसके भी initial alphabet same है, M और M, यानि mini-coi को Maldives से वो 8 degree channel divide करता है, ये important हो जाता है, उसके अलावा इसी नदन part of islands में ही कहीं honey-madu airport पढ़ता है, आपको नाम याद रखने की आससा ज़रूरत नहीं है, लेकिन अगर pre में ऐसा कोई question आता है, कि ये particular airport कौन से countries is associated है, तो आपको ध्यान रखना होगा, Maldives है वो, उसके अलाव ग्रेटर माले connectivity project के बारे में, लेकिन इसको समझने से पहले, इससे पहले एक और bridge बना था, एक और connectivity project बना था, लेकिन इंडिया और Maldives के relation में नहीं, वो इंडिया की बजाए चाइना और Maldives के collaboration में बना था, उसका नाम रखा गया था Sina Malay Bridge, Sina यानि की Chinese के collaboration में कहीं नही और Maldives की capital है, उसमें दो islands को यहां connect किया गया था, एक था Hulhule Island और दूसरा था Malay, अब ये भी अगर नाम आपके पूछा जाता है, या फिर प्री में कहीं आपके question आ जाता है, हulhule के बारे में तो आप ध्यान रखिए, ये Maldives से संबंदित है, फिर आता है इंडिया के collaboration वाला project, जहां इंडिया ने assist किया है, जहां इंडिया ने भारी मातरा में invest किया है, वो है greater Malay connectivity project, greater क्यों, क्योंकि जो Malay इसकी capital है, जहां अधिक मातरा में population निवास करती है, पूरी Maldives के comparison में, उस ही Malay islands को तीन और islands से के connect करना चाह रहा था, कौन-कौन से, एक था Willingley, एक फिर से नाम जादा important नहीं है, बस आप एक बर देख लीजिए, अगर exam में ऐसा question आता है, तो अपने आप्टिक हो जाएगा, तो ये तीनों island को bridge और roads के माध्यम से, उनका network बिछा के connect करने की जो रणीती है, जो ये project है, उसको greater Malay connectivity project कहा गया, फिर उसके बाद इसी के ऊपर एक UTF project के बारे में हम बात करते हैं, उतुरू थिला फालू जो भी इसके pronunciation रहेगी, उसमें भी आपको याद करने की ज़रूरत नहीं है, ये समझेए, ये project ऐसा था जो वर्ष 2021 में शुरू किया गया था, तब इसको शुरू किया गया था, और वहाँ पे जो coast guard है, उनके ल एक harbor बना के देते हैं, क्या नाम था उस harbor का, एक था harbor, एक था tiger नहीं, एक था harbor, तो ये आप याद रखिए, एक था harbor कॉनसी country के साथ associated है, Maldives के साथ, अब इसी के around अभी current issues है, यहाँ पे जो इंडिया ने help के लिए अपने personal सिया फिर अपने जो troop station किये है, Maldives कह रहा है, यह जो अभी pro Chinese president वहाँ पे आये हैं, वो कह रहे हैं, यह इंडिया की एक साजिश हो शकती है, कि वो Maldives में अपने military presence बढ़ा रहा हो, इसी लिए वो कह रहे हैं, यहाँ से इंडिया अपने military troops हैं, या फिर military personnel हैं, उनको हटाए, तो यह particular area है जिस पे बात चल रही है, लगा कि military presence Maldives में बढ़ेगी, जिससे हमारे security, हमारे sovereignty को खत्रा है, तो यह कही ना कही एक news का मुद्दा बनता है, और इसी को हमने connect करके पूरे Maldives को समझा, यह जो चीजे हैं, यह आपकी exam के लिए बहुत important है, तो एक बार हम revise करते हैं, हमने क्या समझा, सबसे पहले हमने यह प को assist किया है, फिर हमने दो connectivity projects के बारे में पढ़ा, एक जो चाइना के साथ बना सीना वाले project, और एक जो इंडिया की assistance से बना greater माले connectivity project, एक हमने UTF farmer में बाद की, जिस पे लगातार अभी मुद्दा चल रहा है, जिस पे अभी discussion चल रहा है, तो यहीं पर हम अपना आज का lecture समा पाएंगे, thank you